बॉलिवुड का वह बिहारी निर्देसक जिसका पाकिस्तान से है कनेक्शन इसे रुमांटिक लव स्टोरी पर फिल्में बनाने के लिए जाना जाता है घर वाले फिल्मों के थे खिलाफ लेकिन उन्होंने हार नहीं माना जब विमेन, लव आजकल, रॉक अस्टार, हाईवे जैसी सुपर हिट फिल्में इन्होंने अपने निर्देसन में दी है बिहारी में जोड के आज के सेग्मिंट में हम बात एक ऐसे कलाकार के बारे में करेंगे जिन्होंने बॉलिवुड को एक अलग मुकाम तक पहुचा दिया इनके दौरा निर्देसित फिल्में समाज में एक नई जान फुकने का काम करती है कहते हैं जब ये विचारधारा पर अधारित फिल्में बनाते हैं तो यह लोगों को खूब पसंद आता है आपको भी पसंद आता ही होगा जैसे हाईवे, तमासा ये वो फिल्में हैं जिसने इस कलाकार को एक नहीं पहचान दी जब स्क्रीन पर जब भी मेट फिल्म आई तो उनके डायलोग और उनकी कहानी के लिए यह फिल्म जो है आज भी लोगों के दिल और दिमाग में बसा हुआ है उस फिल्म के संबाद जैसे एक दूसरे को जोडता है अब तक आप भी समझी गए होंगे हम बात कर रहे हैं कई सुपर हिट फिल्मों के जिर्देसक इम्तियाज अली के बारे में इम्तियाज अली का जन्म अविभाजित बिहार के जमसिदपूर में हुआ था उनका नरिहाल आज भी पटना ही है जब उनका जन्म हुआ तो उनके कुछ समय के बाद ही वे पटना पढ़ाई के लिए आ गए थे हलाकि यहाँ वे लंबे समय तक नहीं रहे और फिर वे चले गए जमसिदपूर इमतियाज अली के पिता सिचाय विभाग में कॉंट्रेक्टर थे और उनकी मा ग्रिहनी थी जमसिदपूर में वे जिस मकान में रहते थे उस मकान से जुड़े तीन सिनेमा घर था तीन में से दो सिनेमा घर तो उनके घर से पूरी तरह से जुड़ा हुआ था ऐसे में जब इम्तियाज अली सोते थे तो उनको सिनेमा हाल में चलने वाले फिल्मों के डायलोग सुनाई देते थे यह सब उनको काफी अच्छा लगता था इनहीं डायलोग के कारण उनकी पढ़ाई पर इसका असर देखने को मिला और वे पढ़ाई में काफी कमजूर हो गए कई वार वे क्लास में फेल भी हो गए लेकिन कहते हैं ना इंसान ठोकर खाकर ही सीखता है इम्तियाज ने भी इस ठोकर से सीख ली अवे शितिया थी कि उनके दोस्ति उनके सिनियर बन गए थे यह बात उनको खराब लगा और वे पढ़ाई में मन लगाने लगे इसी पढ़ाई का नतीजा था कि उन्हें दिल्ली के हिंदू कॉलेज में पढ़ने का मौका मिला जहां उन्होंने थेटर करना भी सुरू किया और वो अब सिनेमा की तरफ आगे बढ़ने लगे थे उन्होंने बच्पन से ही डायलोग सुना था वहाँ सब कुछ अब उनकी आखों के सामने होने लगा था इमतियाज अली जब मॉंबई आये तो उन्होंने कॉमनिकेसन का एक कोर्स किया उसके बाद वे डायरेक्शन की दुनिया में अपना पहला पाम रखा था उन्होंने जी टीवी के लिए कुरुचेत्रा के लिए पहला डायरेक्शन किया जब आप इमतियाज अली के संघर्स की दिनों को याद करेंगे तो आपको इस किरिदार के साथ एक किरिदार और दिखेगा उसका नाम है इरसाद कामिल जब ये दोनों मॉंबई पहुंचे तो अपने केरियर की तलास में इधर उधर भटक रहे थे इरसाद कामिल जहां गीत में लेखन को अपना केरियर बनाना चाहते थे तो वह इमतियाज अली फिल्म निर्दिसन में अपना केरियर तलास रहे थे इन दोनों के सामने एक लंबा संघर्स है, मुंबई में एक रात दोनों फिल्मों पर बात करते हुए सड़कों पटाहल रहे थे, उन्हें पता ही नहीं चला कि रात के दो बच गए हैं, इतनी रात को इन दोनों को घूमते देख, पुलिस ने देखा और उनसे पूस्ताच के इरादे से उन्हें थाने लेकर चले गई, थाने में इन दोनों की पूस्ताच शुरू हुई, तो इस साथ कामिल ने बताया कि फिल्मों के लिए गाने लिखता हूँ, जबकि इम्तियाज अली ने बताया कि मैं फिल्मों में डिरेक्ट करता हूँ, ऐसे मैं पुलिस को समझ म में आ गया कि ये दोनों फिल्मों के मतवाले हैं, जो कि अपनी एक दुल्या बसाने को बेताब हैं, पुलिस ने इन दोनों को घर जाने के लिए छोड़ दिया, और हस्ते हुए दोनों थाने से निकर कर बाहर चलिया है, बात के दिनों में इन दोनों ने बाली बुड को एक से बढ़कर एक फिल्मी दी, इमतियाज अली का कनेक्शन पकिस्तान से रहा, पकिस्तानी टीवी एक्टर, डिरेक्टर और प्रोडूसर खालिस अहमाद उनके मामा है, खालिस अहमाद का जन्म बिहार की राधानी पटना में ही हुआ था, लेकिन वे सत्तर के दसक में पकिस् साल 2006 में उनकी दूसरी फिल्म आई आहिस्ता आहिस्ता, इसमें भी उनका लोगों का रिस्पांस जो है इस फिल्म के साथ भी नहीं जुड़ पाया, इस बार भी उन्हें असफलता ही हाथ लगी, लेकिन इमतियाज यहां भी घहवराय नहीं, और अपनी कहानी और अपने किर इना कपूर ने सांदार काम किया था, इसके बाद साल 2009 में आए लव आजकल, इसके बाद साल 2011 में रौक अस्टार, 2012 में कॉक्टेल, मुवी ने जिसे ब्लॉक बस्टर फिल्मों के लिस्ट में इमतियाज अली का नाम सामिल हो गया और बॉल्ली बुड में एक सफल निर्दे इसके रूप में अभी इमतियाज अली जानने लगे थे, लव आजकल के लिए उन्हें फिल्म फेर अवार्ड से भी नवाजा गया, अगर उनकी हीट फिल्मों का जिक्र करेंगे तो जब भी में लव आजकल रौक अस्टार हाइवे, तमासा ये वो फिल्मे हैं जिसने इमत इंतियाज अली इसी तरह की बिचार अधारित फिल्मों को हमारे समाज के सामें प्रस्तूत करें और समाज को एक नई दीशा देने की कोशिज करें, तो चलते चलते आप से एक सवाल, इंतियाज अली की कौन सी फिल्में आपको सबसे अच्छी लगे और उसके कौन से आपको भावुक करते हैं, यानि कि अंदर से जब जोर देते हैं